दोस्तों, इन दिनों बॉलीवुड को लेकर एक खबर सोशल मीडिया पर आप लोगों ने देखी होगी, जिसमें ये बातें लगातार बॉलीवुड को लेकर कही जा रही थी कि भाई बॉलीवुड में बहुत ही ग्रुपिज्म है, बॉलीवुड में बहुत ही nepotism है, बॉलीवुड में केवल बॉलीवुड के घरानों के बच्चों को ही काम मिलता है, बॉलीवुड में केवल बॉलीवुड के बड़े-बड़े कलाकारों को ही आगे बढ़ने का मौका मिलता है और जो भी बाहरी कलाकार बॉलीवुड में आकर अपना अस्तित्व बनाना चाहता है उसे काफ़ी संघर्षों का सामना करना पड़ता है। यानी भैया ऐसी कई सारी खबरें आप लोगों ने लगातार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देखी होगी, लेकिन आज मैं आपको बॉलीवुड की एक ऐसी फिल्म के बारे में बताने वाला हूं जिसे देखने के बाद आप भी ये कहोगे कि भाई जिस बॉलीवुड में इतनी nepotism, इतनी ग्रुपिज्म है, तो भाई इसी बॉलीवुड में बॉलीवुड के इस बड़े स्टार को अपनी फिल्म को सिनेमा घर में लाने के लिए 17 साल क्यों लग गए। तो दोस्तों क्या है ये खबर, चलिए मैं आपको बताता हूं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपके लिए लिख रहा हूं और एक खास रिपोर्ट जो कि जुड़ी हुई है बॉलीवुड के अनसंग वॉरियर यानी कि वर्सेटाइल सुपरस्टार AjayDevgn की आने वाली एक ऐसी फिल्म से जो कि 17 साल तक डिब्बा बंद रही। दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि भैया AjayDevgn की एक फिल्म जिसे Release होने में 17 साल लग गई, तो दोस्तों इस फिल्म का नाम है नाम, यानी कि भैया इस फिल्म का नाम ही नाम है और ये फिल्म अब फाइनली या तो ओटीटी प्लेटफॉर्म पर या फिर सीधा एक मूवी चैनल पर Release होगी। और भाई इस बात की जानकारी इस फिल्म के डायरेक्टर यानी कि अनीस बज्मी ने खुद दी है। यानी कि भैया अनीस बज्मी ने इस फिल्म को लेकर यह बात बताई है कि भैया उन्होंने इस फिल्म का काम 2004 में कंप्लीट किया था और भाई अब वो इस फिल्म को सीधा सिनेमा घर में ना लाकर या तो ओटीटी प्लेटफॉर्म पे लाएंगे या तो ये फिल्म सीधा एक मूवी चैनल पर Release होगी। तो दोस्तों नाम के बारे में मैं आपको बता दूं कि भैया इस फिल्म का जो काम था वो 2004 में कंप्लीट हुआ था और इस फिल्म में AjayDevgn के साथ में समीरा रेड्डी, भूमिका चावला और राहुल देव नजर आने वाले हैं। और इस फिल्म के प्लॉट के बारे में यह बात बताई जा रही है कि भैया ये फिल्म एक सस्पेंस थ्रिलर फिल्म है। और भाई इस फिल्म को लेकर अनीस बज्मी ने भी अपने एक इंटरव्यू के दौरान ये बात कही थी कि भैया ये फिल्म AjayDevgn की बेहतरीन फिल्मों में से एक है, यानी भैया इस फिल्म में AjayDevgn ने बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस किया था, लेकिन उसके बावजूद ये फिल्म सिनेमा घर तक नहीं पहुंच पाई। और सबसे मजे की बात आपको बताऊं तो दोस्तों इस फिल्म का म्यूजिक बॉलीवुड के उस वक्त के जाने माने म्यूजिक डायरेक्टर यानी कि हिमेश रेशमिया ने दिया था। दोस्तों सोचो जिस फिल्म के साथ इतने बड़े-बड़े नाम जुड़े हों वो फिल्म सिनेमा घर तक नहीं पहुंच पाई 17 सालों तक। और भाई अब ये फिल्म सिनेमा घर में ना पहुंचकर ओटीटी प्लेटफॉर्म या फिर एक मूवी चैनल पर Release होने वाली है। जैसे कि हाल फिलहाल में ही अनीस बजमी की एक फिल्म यानी कि it's my life को Release किया गया जी सिनेमा पर। तो दोस्तों ऐसी खबरों को सुनने के बाद आपके दिमाग में ये सवाल नहीं आता है कि भाई जिस बॉलीवुड को लेकर ये बातें लगातार कही जाती है कि भैया बॉलीवुड में बहुत ही nepotism है, बॉलीवुड में बहुत ही ग्रुपिज्म है, तो भाई उसी बॉलीवुड के एक बड़े स्टार की फिल्म को सिनेमा घर तक पहुंचने में 17 साल क्यों लग जाते हैं? और भाई जब ये फिल्म Release होने जा रही है तो भैया ये फिल्म सिनेमा घर में Release ना होकर सीधा या तो ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आएगी या फिर एक मूवी चैनल पर आएगी। और भाई ये एक बहुत बड़ी बात है कि भैया ये फिल्म AjayDevgn की फिल्म है। आप अपने कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। लेकिन भाई मैं तो इस फिल्म का बहुत ही बेताबी से इंतजार कर रहा हूं, क्योंकि भैया इस फिल्म को लेकर अनीस बज़मी ने कहा है कि भाई ये फिल्म AjayDevgn की बेहतरीन परफॉर्मेंस वाली फिल्म है। तो भाई अगर आप AjayDevgn के फैंस हैं तो भैया इस फिल्म को देखने के लिए हो जाइए तैयार। बहुत जल्दी ही ये फिल्म या तो Release होगी भैया किसी मूवी चैनल पर या फिर ओटीटी प्लेटफॉर्म पर। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल VIRAL NEWS JUNCTION को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।